कॉंग्रिस ने ता राहूल गांदी की संसत सद्दस्यता रद होने के खिलाफ कॉंग्रिस ने अब अपनी कमर कसली है जिसकी चलते पूरे देश भर में लोगतंत्र बचाओ देश बचाओ अभियान शुरू करने का फैसला किया है इस देश की जनता के सामने की मजबूरी है कि एक सुतंतरता की लड़ाई देश को आजाद कराने के लिए अंग्रोजों किलाब लड़ी गई थी और आज वो हाला देश के अंदर बन गए हैं और जल्दी से कोई कदम नहीं उठाया गया तो एक आजादी की लड़ाई हमें और इसी कड़ी में सोमवार को वजीरपूर विदान सबाशेत्र के अशोग विहार सेंटरल मार्केट में लोकतंतर बचाओ अभियान का आयोजन किया गया जिसमें कॉंग्रेस के कई दिगच नेता भी शामिल हुए इस लोकतंतर बचाओ अभियान का आयोजन शेत्र के पूर विधायक हरिशंकर गुपता ने किया लोकतंतर बचाओ अभियान में वक्ताओ ने सनवात के जरिये केंद्र की बिजेबी सरकार पर निशाना साथते हुए राहुल गांदी की संसत सद्यस्यता रद होने का आरोप लगाया और इसी के साथ अडानी के 20 हजार करोड पुनजी का जवाब भी मांगा लोगों को जागरुक करने की अभी जो वैशक्ता आई है जो हमारा देश का लोगतंतर है जो आज खत्रे में हमें दिख रहा है हमारे देश का जो पैसा है हमारा जो पैसा है जो हम टैक्स के थरू अपनी सरकार को देते हैं वो खत्रे में हैं वो सारा लूटा जा रहा है जैसा कि अटानी और अमबानी के थुरू इतने बड़े बड़े गोटाले हो रहे हैं कॉंग्रेस तो शुरू से ही इस पर प्रशन उठाए जा रही है क्योंकि एक सबसे बड़ा माध्यम मेंस्वी मीडिया है तो लगबग सभी बड़े निउस चानल पर कही ना कहीं किसी ना किसी तरीके से बीजेपी ने एक रोक लगा रखी है एक तरीके से उनकों पर आकरमन कर रखा है डिमोक्राशी पर खत्रा कर रखा है और उनको दबार रखा कॉंग्रेस के इस लोगतंत्र अभियान को देखते हुए लगता है कि कॉंग्रेस और बिजेबी की ये लड़ाई काफी लंबी चलने वाली है अब देखना ये होगा कि कॉंग्रेस का ये लोगतंत्र बचाओ अभियान अगामी चुनाव में क्या रंगलाता है वीडियो जर्निलिस्ट खुश्बू काबरा के साथ मैं एकता चोहान FNI न्यूस ब्यूरो